इलायची का सेवन आमतौर पर मुख शुद्धि के लिए अथवा मसाले के रूप में यूज किया जाता है और ये दो प्रकार की होती है, हरी या छोटी इलायची या फिर बड़ी इलायची। जहां बड़ी इलायची व्यंजनों को लजीज बनाने के लिए एक मसाले के रूप में यूज होती है, तो वहीं हरी इलायची मिठाइयों की खुशबू बढ़ाती है। मेहमानों की आवभगत में भी इलायची का इस्तेमाल किया जाता है। त्योहारी सीजन में एक बार फिर छोटी इलायची में तेजी का रुख देखने को मिल सकता है। नीलामी केंद्रों पर आवक घटने और स्टॉकिस्टों की डिमांड निकलने से छोटी इलायची में मजबूती आना तय बताया जा रहा है। उधर केरल और कर्नाटक सहित दक्षिण भारत के राज्यों में इस बार अच्छी बारिश देखने को मिली है। परिणामस्वरूप छोटी इलायची की नई फसल में करीब पंद्रह फीसद का नुकसान होने की आशंका जताई गई है। उधर सात एम एम छोटी इलायची के भावों में सौ रुपये प्रति किलो की और तेजी की संभावना लगा रहा है बाजार। इधर एक रिपोर्ट के अनुसार हाल ही में हुई नीलामी में छोटी इलायची की आवक घटकर चौपन हजार सात सौ अट्ठावन किलो रहने की खबर आई है। छोटी इलायची की आवक तुलनात्मक रूप से नीची होने और डिमांड बढ़ने से इसकी कीमतों को सपोर्ट मिल रहा है। लिहाजा छोटी इलायची में आगे भी मंदी के आसार समाप्त हो गए हैं। माना यह जा रहा है कि त्योहारी सीजन के चलते इलायची की कीमतों में उछाल देखने को मिल सकता है। Bureau report, market times TV.